तो दोस्तों आज की रात बहुत तेजबारिष हुई है शाथ में आधी तुफान बहुत हुआ है दोस्तों तो जिससे हमारा बहुत ज़्यादा नुफसान हो गया है हम दिखा रहे हैं आप लोग को यह हमारा रेफिडो फोरा का का प्लांट है जो बहुत ही लंबा हो चुका था यहां से यह तुट चुका है नेक्स्ट वीडियो में हम इसका प्रोपोगेशन के बारे में बताएंगे कोशिश करेंगे दोस्तों इसका नहीं है प्लांट बनाने का आगे हम और दिखा रहे हैं कि हमारा कितने नुक्सान होगा है बहुत सारे गमले गिर चुके थे दोस्तों उसको हमने उठाया है और आप देख रहे हैं कि इतना सारा आम जो बचा-खुचा आम था वो सारे गिर चुके हैं हमारे भाई लोग उठा रहे हैं इसको सानू और कान यह देखिए दोस्तों सुबह से लोग उठा रहे हैं आम को और यह गमला गिर चुका है कुछ कुछ चेयर तो बहार उड़ चुका है वाटर टंकी का धकन बहा उपर उड़ चुका है पैंकें फिकागे हैं धुनने कोशिस जारी है दोस्तों यह देख्ये के दोस्तों नारियल भी गिर चुका है आम का यह डंगल गिर चुका है और हमारा प्लान भी गिर चुका है सब आएंगे भी ए ट्री हाउस का उपर वाला हिस्सा भी उड़ उड़ चुका है यह हमारा ट्री हाउस है छोटा सा हिस्सा उड़ है और हम दिखा रहे हैं कुछ-कुछ प्लान को काफी नुक्षान हुआ है हमारा यह बंसाई का एक टूट चुका है और भी पिछले दिनों में टूटा था यह हो गया था यह सारे इस्टेंट करके रखें दोस्तों के जो क्रिश्मस ट्री का उपर का बड़ा सा हिस्सा बड़ा सा हिस्सा टूट चुका है यह दिखा रहे हैं यह देखिए रहो तो इतना मोटा था और हमारा नेपियर का घास है दोस्तों वह भी पूरा जूट चुका है कि अएक और दोस्तों हमारे च्छत की ऊपर में जो प्लांट लगा था फाइकस का प्लांट था ओभी पूरी तरके से गिर चुक करना पड़ेगा इसको दोस्तों हमारे आंगन का इसारे इंडोर प्रांट था यह सारे दप चुके हैं आप देख रहे हैं हमारा इसके लिए बनाये थे वाल वो पूरा तरीके से निकल चुका है हमारे जीप में भी पानी पड़ चुका है और सानुभाइस कुठा अरे यह मेर नेरा बनाध हुआ जूह का नारियल से बनाया था उल्लू का परिंटी वह गिर चुका था भाई उसको हें कर रहे हैं तो दोस्तों आप देखंगे कि कितने नुप्सान हुआ है कौ सारे समान अस्तवस्त है यह देखिए कि ऊसLman के सारे पत्ति चुक चुके हैं पाई टकी टंकी का धकन यहां एका है दोस्तों है बहुत ज्यादा नुक्सान कि हमारा आउला का जो प्लांट था उसका यह डंगाल टुट चुका है खुब सारे नारेल भी गिर चुके हैं